आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू रोल समोसा की रेसीपी आज कुछ नए तरकी से बनाएंगे बहुत ही जटपट और आसान से रेसीपी है मस्कार मैं हूँ संगीता वसोया इंडियाम कूकिंग चल में आपका बहुत बहुत स्वागत है पोटेटो रोल्स बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप जितना मैदा लिया है आदा चम्मत जितना अजवाइन लिया है जो डाइजेशन के लिए भी अच्छा रहता है अजवाइन को इस तरह से हाथों से क्रश करके डालेंगे जो अजवाइन का फ्लेवर है वो अच्छी तरह से समोसे में आ जाए स्वाथ के हिसाब से एक चम्मच जितना नमक डालेंगे मेदे में एक चम्मच जितनी सुजी डालेंगे मैदे में थोड़ी सूजी मिलाने से समोसा भोती क्रिस्पी बनता है मोन लगाने के लिए दो चम मजितना शुद्ध देसी घी डालेंगे समोसे में शुद्ध देसी घी का मोन लगाने से समोसा भोती खस्ता बनता है मेदे में अजवाई, नमाग, सूजी और घी को अच्छी तरह से मिला लेंगे ये देखिए अच्छी तरह से मिला कर हमने मोहिन लगा लिया है अब इसमें थोड़ा थोड़ा पाने डालते जाएंगे और आटा गुतते जाएंगे जवरत के इससाब से थोड़ा थोड़ा पाने एट करते जाएंगे और आटा लगाते जाएंगे आटा हम मीडियम से थोड़ा सकत ही लगाएंगे ये देखिए थोड़ा से सकत हमने आटा गुत के तयार कर लिया है अब इसके उपर आदा चम्म शुद्ध दिसी घी से ग्रीस करेंगे आटे में घी को ग्रीस करते हुए आटा आची तरह से घुत लेंगे अब हम घुते हुए आटे को ढखकर 20 मिट रेश्ट होने के लिए छोड़ देंगे आटा हमारा रेश्ट होता तब तक हम आलू का स्टपिंग बना लेते हैं स्टपिंग बनाने के लिए यहाँ पर मैंने बॉयल की हुए छे आलू लिये हैं उबले हुए आलू को हम इस तरह से कद्दू कस कर लेंगे आप चाहित आलू को मैच भी कर सकते हो कदूकस करने से आलू अच्छी तरह से मैच हो जाते हैं ये देखिए सब भी आलू को मने इस तरह से कदूकस करके त्यार कर लिया है अब इसमें 2-3 बारेक चॉप की भी हरी मेच्च डालेंगे अब इसमें 1 इंच अदर का पेश्ट डालेंगे अब इसमें जाएंगी थोड़ी से चिल्ली फ्लेक्स दो बारीक चॉप कर यूप पेश्ट डालेंगे आदा चम्मच धनिया जीरा पाउड़ा डालेंगे एक चोटा चम्मच जितना हल्दी पाउड़ा डालेंगे थोड़ा सा गरम मसला डालेंगे समोसे का टेस्ट और जाधा चट पटा करने के लिए आदा चम्मच जितना चाट मसला डालेंगे दो चम्मच जितना चावल काटा डालेंगे यहाँ पे मैंने चावल को मिक्सिन जाल में पिसकेस का पाउड़र बना लिया है चावल का अटा डालने से समोसे में बाइडिंग वो तेची मिलती है एक चम्मच सौट के हिस्साथ से नमक डालेंगे सारी चीजों को हाथों के मदस्ते अच्छी तरह से मिला लेते हैं हम निजे इसमें डालें मसाले प्याज हरे मिर्ची चावल का अटा वो सब अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं अब इसमें जाएंगा फ्रेश बारिक काटा हुआ हरे धनिय को अच्छी तरह से मिलाते हुए मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से मिलाने के बाद समोसे में भरने का हमारा आलू का मसाला बनकर त्यार हो गया है अब हम श्टपिंग में से थोड़ा सा श्टपिंग लेके इस तरह से हाथों से घुमाते हुए इस तरह से लंबी शेप में आकर देके इससे त्यार कर लेते हैं बस इस तरह से लंबी शेप में हमें बना के त्यार कर लेना है बस इस तरह से मैंने ये सारी बना कर त्यार कर लिए ये दिखिए अब हम समस्य को चिपकाने के लिए स्लरी बनाएंगे एक चमच मैदा लेंगे मैदे में थोड़ा सा पाने एट करके इसे अच्छी तरह से मिक्स करते जाएंगे अच्छी तरह से मिलाने के बाद सलरी हमारे बन कर तैयार हो गई है अब हम आगे का प्रोसेस करेंगे गुते हुए आटे में से एक लोई लेकर हम इसे इस तरह से बेल लेंगे इसे हम रोटी से भी बड़ी साइज में बेल लेंगे ये देखिए इस तरह से मैंने इसे बड़ी साइज में बेल लिया है अब हम रोटी को चार ओवर से चाको के मदद से काट लेंगे चार ओवर से काट के इसे चवरस आकर में बना लेंगे कि यह देखिए रोटि को मैने इस तरह से चौरज टुक्ड़ों में काटके तयार कर लिया है अब हम इसे तीन भागों में काटके डिवाइड कर लेंगे कि और यह देखिए इस तरह से काटके मैंने इसकी तीन लंभी पट्ति dairy बना ली है पट्टे की उपर एक साइड में हम आलू का स्टपिंग रखेंगे स्टपिंग की ओर से इसे फोल्ड करते हुए रोल करेंगे तीनों पट्टे को इसे तरह से फोल्ड करते हुए रोल समोसा बना लेंगे पट्टे के आगे की साइड में हम अब हमिसे रोल करते हुए अच्छी तरह से चिपका देंगे ये देखिए समसे को मैंने अच्छी तरह से सिल करके इसे पैक कर लिया है ये देखिए सारे रोल समसे को मैंने बेल के स्टपिंग भर के तयार कर लिया है अब हम इसे फ्राय करेंगे फ्राय करने के लिए तेल गरम करने के लिए रख दिया है तेल हमार आची तरह से गरम हो गया है अब हम एकेक करके रोल समस्य को तेल में डालेंगे तेल हमार आची तरह से गरम होने के बाद हम गेस की अच को मीडियम करेंगे और इसे हलके आतों से पलटे रहेंगे शुर्टी समसे को हम फंपलट्ट हुए इसे गुल्डवन प्रोल्ण तक फ्राइ करेंगे समसे को मीडे माच पर पकाएंगे ताकि अंदर से अच्छी तरह से पक जाए यह देखिए दीमी आच पर फ्राय करने के बाद बहुती बड़िया हमारे समोसे में गुल्डन ब्रॉन कलर आ गया है अब हम इसे निकाल लेते हैं बची हुए सारे रोल समसे को हम इसी प्रकार फ्राय करके त्यार करेंगे तो तयार हमारे एकदम क्रिस्पी खस्ता रोल समसे अब मैं इसे गर्मा गरम सर्फ करूंगी टामेटो केचप के साथ तो फ्रेंड्स हैना इसे बनाना बहुती असान रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें फिर मिलेंगे ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ अगले वीडियो में वीडियो दिखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद